Guys, welcome back to my channel. सबसे पहले तो वीडियो को अभी पॉज मार के बताओ कि आप लोगों की दिवाली कैसी रही है। I am sure बहुत अच्छी रही होगी, तभी तो आप एकदम लाइन से खड़े हुए वाला वीडियो देखने। अच्छा, जोक्स अपार्ट, ये वाला जो वीडियो है ये एक्चुअली बहुत ज़्यादा डिले हो गया है। मैं एक्चुअली इसको प्लान कर see myself doing it before Diwali, actually ten days before Diwali arrives. लेकिन हुआ क्या, nykaa से जब ऑर्डर करते हैं तो वही रिस्क तो साथ में आता ही है, और वो रिस्क ऐसा था कि nykaa ने कभी आज तक मेरे प्रोडक्ट्स की बल्क में डिलीवरी जो होती है ना वो कभी टाइम पे नहीं करी। Not disappointed, लेकिन हाँ अगर दिवाली से पहले आ जाते तो I would have enjoyed you know using these products around Diwali time, around festive time. लेकिन अब चलो ठीक है, ज़्यादा भी इतना क्या कोसना, ठीक है। सो um, so, आज के वीडियो में मैं आप साथ में शेयर करने वाली हूँ मेरा nykaa haul. Not that huge, but इसमें मेकअप भी है and in this big box, क्योंकि मेकअप के बाप रे skin care के प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा भारी होते हैं, राइट। तो skin care, body care and hair care इस डब्बे में है और ये इस डब्बे में। सो, चलो now without any further ado let's quickly get started. ऐसे नहीं होता स्टार्टेड। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर बीच बीच में आपको कुछ हैमरिंग की आवाज़ आए ना तो समझ जाना पीछे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। कुछ लोगों के लिए दिवाली के बाद में भी ऐसे काम चलते रहते हैं, ठीक है, मतलब हो रहे हैं काम। अच्छा ठीक है, I want to start with this हल्का फुल्का बॉक्स जिसमें है बहुत सारा makeup, not much but हाँ बहुत सारी अफोर्डेबल चीज़ें भी मैंने मंगाई हैं। सो, सबसे पहले तो I want to talk about these two products जिनको मैं लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक ये मेरे कार्ट में थे। So first is this N Y X professional can't stop won't stop concealer, it's in the shade natural. And दूसरी तरफ मैंने एक और कंसीलर लिया है, it was like this is from Kay Beauty and it's their H D liquid concealer, और इसमें मैंने लिया है शेड वन फोर्टी वाई मीडियम। भगवान की दया से ये दोनों ही शेड इतने ब्यूटीफुल मिलते हैं। लाइक ये तो हाईलाइटिंग कंसीलर का भी काम करेगा, वेयर is this ये बिल्कुल skin टोन से मैचिंग है, लिटिल शेड मे बी एक दो shade lighter. Ideally this is how your concealer should be. और दोनों की ही कंसिस्टेंसी मुझे बहुत अच्छी लगी। इसको तो मैंने दिवाली मेकअप में ट्राई भी किया था। इनमें से सिर्फ कुछ प्रोडक्ट्स ही मेरे पास दिवाली से पहले आ गए थे जिनको मैं ट्राई कर पाई, उसके अलावा तो सारी चीजें अब मिल रही हैं। लव this concealer already जो कि है के ब्यूटी का, और इसको भी मैं ट्राई करने वाली हूँ। दोनों का प्राइस पॉइंट ऑलमोस्ट सात सौ आठ सौ के आसपास का ही है। नए नए लिप बाम्स को ट्राई करना मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसको छोड़ नहीं सकती, चाहे कोई सी भी nykaa sale हो। अभी तो दिवाली पे बहुत सारे ऑफर्स थे। So I got my hands on this Elf Ride or Die lip balm, और ये है it's in the shade Boss Berry. Look at this shade. ये कार्डबोर्ड कुछ इस तरीके का पैकेजिंग आता है, जब इस पर आप देखोगे ना आपको एल्फ कहीं दिखेगा ही नहीं। सो, यहाँ पे कुछ इस तरीके की ग्लॉसी सी पैकेजिंग है इसकी। I love this consistency और कलर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सो, आपको ये बामी एकदम फॉर्मूला है इसका। It is super hydrating on the lips. I love this. और इसमें ना आपको बहुत अच्छा एक कलर टिंट भी मिल जाता है। Like this is the amount of hydration हमको अभी विंटर्स में चाहिए, right. If I am not wrong it comes in four different shades, you can check one for you. Skin को कितना ही चमका दो लेकिन कुछ कुछ चीजें हैं ना वो छुपती नहीं है। सो बेसिकली मैं बहुत सारे अभी shorts डाल रही हूँ which you guys have been enjoying so much, लेकिन उसमें क्लियर skin दिखाने के चक्कर में ना मेरे क्लियर डार्क सर्कल्स भी दिख जाते हैं। So I wanted to try out something जिसमें ऐसे इंग्रीडियंट हो जो कि वाकई में डार्क सर्कल्स पे काम करते हैं एंड कैफीन और coffee in general are really good for that purpose. So मैंने यहाँ पे लिया है the ordinary का caffeine solution five percent E G C G, eye contour के अपीयरेंस को रिड्यूस करता है, पिगमेंटेशन और डीपअप करने में भी काम करेगा। इसको मैंने लिटरली खोला भी नहीं है because ये पदार्थ कहाँ हैं, इतनी सारी चीज़ें मंगा लेते हैं, टाइम पे मिले तो कोई चीज़ लगाए ना। जो कॉन्सेंट्रेटेड इंग्रीडियंट्स होते हैं लाइक इससे मुझे बहुत सारी उम्मीदें हैं। हाउएवर मैंने इसको ट्राई नहीं किया है, सो let's see ये कैसा काम करता है। अगर वीडियो नहीं बना पाई अपडेट करने के लिए तो शॉर्ट में तो पक्का डाल दूंगी because dark circles बहुत हो रहे हैं, थोड़े बहुत तो हैं। ओके, डिलीवरी लेट हुई थी ना तो मुझे लगा यार nykaa ने थोड़ा सा कंपनसेट करके एक प्रोडक्ट एक्स्ट्रा दे दिया है, बट ऐसा नहीं है, मेरी ही बेवकूफ़ी थी। सो, मैंने nykaa Matte To Last जो मद्रास कापी है, it's from their liquid lipstick, one of my favourite range I would say, और इनके क्रेयॉन्स भी मुझे पसंद है but not more than this range. ये बहुत ही अच्छा फॉर्मुलेशन है, नी कोई इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, चार पाँच साल ऑलरेडी हो चुके हैं इस रेंज को लॉन्च हुए हुए। सो, इसका जो शेड है ना, ये Madras Kaapi, it is so beautiful, मतलब प्योर देता है आपको न्यूड शेड जो आपको चाहिए ना, स्पेशली हर एक इंडियन skin टोन पे फ्लॉन्ट करेगा। अगर आपका कलर थोड़ा सा फेयर है तो आप पे बहुत ज़्यादा ब्राउन लगेगा, and if your skin tone is chocolatey brown then it's gonna be super perfect nude shade. So मतलब हर एक skin टोन को कॉम्प्लीमेंट करा है। nykaa ने अलग से पैसे थोड़ी दिए हैं इसके लिए बात करने के लिए, but this is such a favourite formulation and such a beautiful colour, I love using this. और मेरे पास ये खत्म हो गया था तो अब क्या एक्साइटमेंट में हमने दो मंगा दिए। सो वन this, एक अभी रख लेती हूँ मैं गिव अवे के लिए, I don't know मैं कब करूँगी। बहुत ज़्यादा पॉपी ब्राइट जो आई मेकअप होता है, चाहे वो लिक्विड लाइनर्स हो कलर वाले या फिर कुछ और, इनको ट्राई करने का ना एक परफेक्ट सीजन है। वो चाहे जनवरी ले लो, दिवाली से पहले वाला ले लो या फिर वेडिंग सीजन ले लो। इनके अलावा आप ट्राई करते हो ना तो यार मतलब वो फील नहीं आती। तो मैंने ना यहाँ पे मंगाया है ये इन कलर का dream eyes glitter eyeliner pen and it's in the shade purple. इसका जो एक्चुअल नेम है वो आपको स्क्रीन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगे, सारे प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको मिल जाएंगे। But this is in the shade purple और क्या लग रहा है यार, इतना स्मूथ चल रहा है। अगर ये कुछ चीज़ें होती ना तो मैं मेरा पक्का दिवाली आउटफिट भी चेंज कर लेती as per what I have received in makeup, क्योंकि इतना अच्छा लगता है नए नए मेकअप प्रोडक्ट्स को ट्राई करना। मतलब मैं तो पूरी फील लेके करती हूँ, मतलब जो भी है। सो, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है ये ये काफ़ी अफोर्डेबल भी था and it's very smooth in application. अभी वेडिंग्स वाले कुछ लुक मैं करूँगी तो उसमें ज़रूर ट्राई करूँगी इसको। एक और कलर लाइनर की कसर हमने पूरी कर दी by buying this Kay Beauty eye stylist liquid liner and it's in the shade bespoke blue. वो वाला पर्पल था, ये वाला ब्लू है, कुछ वाइट भी है मेरे पास में, मतलब चल क्या रहा है। सो, ये पैकिंग भी अभी खोल देते हैं इसकी। Okay, so this is how it looks like. मेरे पास ना Kay Beauty के बहुत सारे पी आर्स आ चुके हैं but not this liquid liner and not their concealer. So I was like यार मेरे को इन दोनों प्रोडक्ट्स को भी ट्राई करना है because they have been so good. Like उनके सारे प्रोडक्ट्स ना थोड़ा सा प्राइस पॉइंट अपन बोल सकते हैं थोड़ा अच्छा है, लाइक महंगा है, but the products are so good quality wise, feel, उनका टेक्सचर बहुत महंगा, बहुत अच्छा, super rich I would say. और ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है।
This is like turquoise blue colour वैसा वाला, if I have to explain. Bespoke blue से तो क्या ही समझ में आ रहा है। And the longevity is what I am yet to try, क्योंकि अभी तक जस्ट आए हैं, मैंने खोले हैं इनको, I don't know. लेकिन हाँ, मतलब क्यों नहीं आए थे तुम दिवाली से पहले, आ जाते शायद मेरा कुछ और लुक निकल के आता बेसिस these products, है ना। We always do Nykaa Nykaa Nykaa, but I still do shop from Purplle. So basically तीन चार साल पहले इस lipstick को हाथ में लगाते ही वो फ्लैशबैक एकदम से क्लिक किया, नॉस्टैल्जिया सा हो गया। तीन चार साल पहले जब मैं शॉपिंग करती थी ना पर्पल से, तब भी करती हूँ, आज भी करती हूँ, उनके बहुत सारे नए नए ब्रांड्स लॉन्च हो रहे थे उस टाइम पे। N Y Bae, Stay Quirky, they came up with their Stay Quirky liquid lipstick. तो उस टाइम पे बिना मैं रिमेल के बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैंने पर्पल से स्टॉक अप किए थे, from their contouring powder to their setting spray to from mascara to what not. तो तब से मुझे याद आ रहा है कि मैं कितना इंजॉय करती थी इन सारे प्रोडक्ट्स को भी ट्राई करना, and I really you know want to go back to that time again and you know use these kind of products, क्योंकि अभी मैं बहुत ज़्यादा skin care makeup में मेरा थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ गया है, बट मैं ये वाली चीज़ें भी इंजॉय करती हूँ। सो मैंने रिमेल लंडन, मतलब एकदम से क्लिक हो गया मेरे को। सो रिमेल की मैंने ये वाली stay matte liquid lip colour भी लिया है और ये है सेवन ट्वेंटी मोका। um, कुछ ऐसा सा लगता है, I am not really sure कि ये विदाउट मेकअप मुझ पर कैसा लगेगा। हल्का सा लाइट लाइट सा है, you can see it in the swatches, but with makeup तो क्या लगेगा, विद लाइनर तो क्या लगेगा। लव the products क्योंकि अफोर्डेबल भी हैं एंड एक्चुअली हर कोई ट्राई भी कर सकता है। So this is a memory जो मैं आपके सामने शेयर करना चाहती थी। Good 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 products from Rimmel London. I am quite obsessed with this nude brown shades या फिर जो न्यूट्रल टोन्स होते हैं उनसे, चाहे कपड़ों की बात करें, आज तो फिर भी हमने कुछ ऐसा पहना है क्योंकि बैकग्राउंड में ऐसा सेटअप हो गया था तो हमें ये पहनना ही पड़ा। अच्छा, मैं बात करूँ ब्राउन शेड्स की ना, तो I always look for some different formulation which I already have, तो उनसे कुछ अलग मैं देखने की कोशिश करती हूँ। So I have this N Y X lip lingerie and it's in the shade professional makeup, like ठीक है, it's in the shade Warm Up. So this is how this chubby lipstick looks like. It's basically like a lip cream, you can say, almost uh, मेरे लिप का, what do we say, M L B B, my lips but better, तो थोड़ा सा वैसा ही है। अगेन not really sure कि विदाउट मेकअप कैसा लगेगा, बट विद मेकअप तो मैं इसको ट्राई भी कर चुकी हूँ, it is so good. And मैंने एक्चुअली इसको दिवाली मेकअप में भी लगाया था, which I topped it up with Kiro Beauty, क्योंकि मुझे हल्का सा ना ब्राउनिश लग रहा था and was not going with that Diwali makeup look that well. So love the formulation, इसको मैं ऑलरेडी ट्राई कर चुकी हूँ। लवली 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 कलर और एवरीडे के लिए तो परफेक्ट है। इतनी सारी शॉपिंग पे nykaa ने हमको लेट डिलीवरी करने के साथ में कुछ फ्री गिफ्ट्स भी दिए हैं। तो सबसे पहले तो है ये nykaa का skin shield anti pollution foundation and it's in the shade, ये देखना पड़ेगा, it's in the shade hot honey zero seven. मेरा शेड बिल्कुल एक्चुअली क्लोज था काफ़ी, जीरो सिक्स वार्म न्यूड, लेकिन काम तो नहीं चलाएंगे, देखते हैं इसको गिव अवे के लिए रख लेते हैं। जो एक और मुफ्त का गिफ्ट हमें मिला है वो है Nykaa matte to last mini metallic liquid lip colour. So liquid lipstick है ये, uh, जैसे लिप टॉपर्स नहीं होते when you want to add कलर भी और थोड़ा सा ऐसा शाइन भी, तो उस केस में काम आता है। It's super mini, मेरे पास ऑलरेडी इनका पी आर भी था बहुत टाइम पहले, मैंने you know I did a story about it. So this goes in my give away list जो कि uh, बहुत जल्दी होने वाला है। इस प्रोडक्ट का वैसे इस सीजन में कोई मतलब नहीं था, बट हाँ ठीक है, आगे भी हैवी मेकअप वगैरह करेंगे तो I am sure लंबे टाइम तक टिकाने के लिए मेकअप को all you need is a loose good loose powder, good quality loose powder. So मैंने लिया है ये इनसाइट का H D finishing loose powder और इसमें जो मैंने शेड लिया है that is eleven light. So ये फेयर टू मीडियम कॉम्प्लेक्शन पे बहुत अच्छा लगेगा। So it comes in this kind of packaging where you have this applicator also. Not a fan of this kind of applicator, जो um, जो पफ होते हैं ना, पाउडर पफ होते हैं, वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। And then you have this lid. Powder को मैं फील कर पा रही हूँ, it is super nice and super fine and creamy. Kay Beauty का फॉर्मुलेशन भी बहुत अच्छा है। I am telling you, I am a big fan of trying Kay Beauty products. Lovely. So I am actually very excited to try this क्योंकि पंद्रह बीस दिन अभी से मैं, मुझे नहीं लगता फिर मैं हमको लूज पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी because extremely dry skin है मेरी तो। सो, ये वाला प्रोडक्ट आपने ज़रूर मुझे देख लिया होगा दिवाली मेकअप में ट्राई करते हुए। वापस से वो स्टोरी नहीं बताने वाली हूँ, but this is from this from Rimmel London and it's their waterproof kohl kajal and मैंने इसमें लिया है zero zero three shade brown. So it's like metallic brown kajal जिसको आप एज आईलाइनर भी यूज़ कर सकते हैं just the way I did. और इसमें ना हल्का सा एक, मतलब मुझे ना ऐसे अपने थोड़ा सॉफ्ट अगर आप आईलाइनर लुक चाहते हैं तब आप मैट ब्राउन कलर की तरफ जा सकते हैं, but I wanted to have this kind of हल्का सा हिंट ऑफ शिमर, तो I went with this. It is super creamy, बहुत अच्छे से अप्लाई हो जाता है और बहुत ज़्यादा टिकता भी है। ऑलमोस्ट फोर फाइव आवर्स तक तो रुका था क्योंकि मैंने उस दिन दिवाली मेकअप करने के बाद में भी एक और शूट किया था और उसके बाद में मैं कहीं बाहर भी गई थी। So this was it. With that we have come to an end of almost makeup products. अच्छा, इसको तो बाय बोलते हैं भाई, नहीं इसको रखना पड़ेगा, इसी में प्रोडक्ट्स मैं रखती हूँ इवेंचुअली। और अब मूव ऑन करते हैं skin care के डब्बे पे, which is actually very heavy. So um, let me start with uh, this, जो कि है प्लम का Be Good E Luminance and it's their Simply Supple Cleansing balm. इसके साथ में एक स्टोरी है, I don't know if you are interested in knowing all sorts of story, but हाँ मैं तो बताने के मूड में हूँ। सो, हम गए थे अभी मालदीव्स, वहाँ पे या तो दुबई गए थे या मालदीव्स गए थे, गए हम दोनों जगह पे थे, लेकिन मुझे नहीं पता ये प्रोडक्ट मुझसे कहाँ मिस हो गया। I love this product so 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 much. बिल्कुल भी ऑयली नहीं करता है, बहुत अच्छे से क्लेंस कर लेता है। All all you need is this tiny amount of this product और उसके बाद में बहुत अच्छे से लैदर कर लो अपने फेस पे विद the help of जो हीट होती है अपने पाम से, उसके बाद में बस लैदर कर लो and all you need is maybe a good cleanser या फिर जो अर्थ रिदम के मेकअप एड्स आते हैं। This was me almost telling you like how do I get unready with me. Let me know अगर इस तरीके का वीडियो तो नहीं, लेकिन हाँ अगर शॉर्ट आपको देखना हो तो वो तो हमारे बाएं बायां हाथ ही होता है, नहीं हाँ ये दायां है, बाएं हाथ का खेल है। I am a bit confuse. C C cream ना मेकअप में काउंट नहीं होती, skin care का ही पार्ट होती है। चलो ठीक है, किससे जुद रहे हैं अपन।
सो, मैंने मंगाई है लैक्मे की nine to five C C complexion care cream, it's in the shade zero one beige. And ये भी अगेन मुझे वापस से फ्लैशबैक में लेके जा रहा है जहाँ पे पॉन्ड्स की B B cream got very popular और वहाँ पे हम उनके मेकअप प्रोडक्ट्स ट्राई करके दिखाते थे। एंड I am sure अगर आप मुझे इतने टाइम से फॉलो कर रहे हो ना तो you know मेरा वाला पॉन्ड्स बीबी क्रीम वाला जो मेकअप लुक था वो भी वायरल हुआ था। So love this time actually. इसमें ना थ्री शेड्स आपको मिलते हैं। uh, ये भी मैंने ट्राई कर रखी है, it's very nice और ऑलमोस्ट uh, आपको एक बहुत अच्छी इवन टोन skin दे देता है। सो, मैंने इसको मिनी में लिया है और uh, या I mean अब तो बीबी क्रीम के ज़माने गए, ऑलमोस्ट ट्राई नहीं करते ना क्योंकि foundation भी इतना नहीं करती, सिर्फ कंसीलर करती हूँ। So looking forward to try this again. इतना सारा मेकअप लगाने के बाद में माइसेलर के जो डब्बे होते हैं ना वो ऑलमोस्ट खत्म हो जाते हैं, बॉटल्स खत्म हो जाती हैं। So got my hands on this mini क्योंकि इसमें डेफिनेटली कुछ अच्छा ऑफर चल रहा होगा, वरना मैं वो बड़ा वाला ही लेती। मेरे साथ में केस ये भी होता है कि बहुत सारे होते हैं ना तो फिर वो एक्सपायर होते जाते हैं। So it is better to get something like this इस साइज़ का। सो, ये है गार्नियर का micellar cleansing water. It is also so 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 good. मुझे बहुत अच्छा लगता है इन प्रोडक्ट्स को यूज़ करना। इसको भी मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ and I love using this. All you need is a cotton pad and आप अपने आई मेकअप जो there are people who struggle जिनको ना आई मेकअप रिमूव करने में सबसे प्रॉब्लम होता है, so maybe just dip a Q Q tip in this and then आप हल्का सा स्ट्रेच करके और रिमूव कर सकते हैं। It's super easy और बहुत अच्छे से वाटरप्रूफ मेकअप को भी रिमूव कर लेता है। बॉडी के प्रोडक्ट्स को हाथ में लगाते ही मुझे ऑलमोस्ट ठंडी फील हो रही है। सो, मैंने यहाँ पे लिया है एम कैफीन का naked and raw coffee scalp scrub. You must have seen me use this in the past and अभी this was the time जहाँ पे ये खत्म हो गया था। सो I was like कि या यूज़ करना चाहिए एक बार और, क्योंकि दो तीन महीने में ठंड आ जाएगी। दो तीन महीने में नहीं, दो तीन ऑलमोस्ट ठंड आ ही गई है। तो I don't know मैं इसको कब यूज़ करूँगी, बट हाँ इसका डेफिनेटली शेल्फ लाइफ होगा काफ़ी अच्छा। So I see myself using it in summer twenty twenty three, मतलब बाईस भी गया, तेईस भी आने वाला है, हम यही हैं बट नहीं चेंज हुआ है स्टूडियो भी। Okay so this is with coffee powder and natural A H A. बहुत अच्छे से जो भी स्कैल्प का बिल्डअप होता है, जैसे हम स्पा वगैरह करवाते हैं, कुछ शैम्पू वगैरह लगाते हैं, तो ओवर पीरियड ऑफ टाइम ना we kind of tend to build something हमारे हमारे स्कैल्प पे, तो भारीपन लगने लगता है। इनके साथ ऑयलिंग भी करते हो तो जब तक उसका रेजिड्यू प्रॉपर नहीं निकलता ना, आपको वो फ्रेश बालों वाली ना फीलिंग नहीं आ पाती। So it is really good for that. और इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी अमेजॉन से आप एक जो स्कैल्प ब्रश होता है ना वो भी आप ले लो, because that is actually very good. अगर ये ना भी हो ना तब भी आप वो लेना, और अगर वो ले लिया है फिर तो ये ले ही सकते हो। अच्छा, मेरे पास जो एग्जिस्टिंग रोज़ वाटर्स थे ना या फिर टोनर्स थे, उनको मैं यूज़ कर करके बहुत ज़्यादा लाइक थक गई थी, थक तो नहीं गई थी, एक बार ही करते हैं, बट मतलब बोर हो गई थी can say. सो मैंने यहाँ पे लिया है ये प्लम का Bulgarian Valley rose water toner with hyaluronic acid. Now hyaluronic acid, vitamin C, Uh, ये कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि मुझे बहुत ज़्यादा यूज़ करना मेरे skin care में पसंद आने लग गया है। I don't know, for some reason they've been behaving good on my skin. Which I Derma Co का vitamin C serum, uh, so I love using that. So similarly मैंने यहाँ पे ये लिया है, it is fragrance free and the best thing it comes in this kind of uh, like spray uh, packaging, so बहुत ज़्यादा अच्छा भी रहता है। अदरवाइज जनरली आपको टोनर्स ऐसे मिलते हैं, मतलब फेस शॉप के तो ऐसे ही मिलते हैं। सो it was good. और हल्का सा डीपली स्मेल करने पे हल्का सा रोजेस का दिख रहा है, एकदम माइल्ड सी खुशबू। Although it says fragrance free है तो डेफिनेटली कुछ नहीं होगा, बॉटल्स में घुस गई होगी रोज़ की खुशबू, but whatever. It's a clean beauty brand which is Plum, so I love using their skin care products, love their night gel. Plum Body Loving के जो प्रोडक्ट्स हैं ना, they have been my favourite. और अभी कुछ ऑफर भी चल रहा था उनकी खुद की वेबसाइट पे भी, where you buy triple nine में three products, but I was like कि मेरे को इतने तो नहीं चाहिए। So I ended up buying this from Nykaa, जहाँ पे इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स पे भी काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स थे। So I got my hands on this Hawaiian Rumba shower gel. I love this and specially अभी उनके नए नए शावर क्रीम्स भी लॉन्च हुए हैं। I am so excited to uh, to get my hands on the vanilla vibes and also the Hawaiian Rumba, क्योंकि इसका fragrance जो है ना, lasting power वो बहुत अच्छी है। It stays, it lingers on your body and especially when you build the fragrance by applying same uh, range के perfume and body oil, so it stays on your body throughout the day. I can say मतलब पाँच सात घंटे, आठ दस घंटे तो पक्का रहता है। So I restocked this also क्योंकि अच्छे discounts थे nykaa पे। Nykaa का जो clay cool range है ना फेस मास्क के, nykaa naturals की, उसमें मेरा एक फेवरेट था which used to be which used to come in pink packaging, of course अभी भी आता होगा, but the variant was different. और ये वाला मैंने लिया है इस बार anti acne clay mask. Now it's gonna be super good in case आपकी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली ऑयली skin है या फिर जो you know active acne होता है ना, उस पर भी आप इसको लगा सकते हैं। So I got my hands on this and this retails for five ninety nine and I am sure इस पर काफ़ी अच्छे डिस्काउंट्स डेफिनेटली मुझे मिले होंगे। So I got this. Secondly I got my hands on this Nykaa Naturals saffron and honey face wash. It's like actually बहुत ज़्यादा ग्लोइंग फेस वॉश है ये। I don't know, मैंने इसको यूज़ नहीं किया है, looking forward to try this. Nykaa की ये चीज़ अच्छी लगती है क्योंकि बाकी के मैंने इतने सारे प्रोडक्ट्स लिए हैं लेकिन किसी ने मुझे फ्री का गिफ्ट नहीं भेजा। इन्होंने गलती भी करी है लेकिन उसकी माफ़ी भी मांग रहे हैं by sending me free products, I don't know. But जो मैंने nykaa की कुछ चीज़ें ट्राई करी है ना, सो उन्होंने मुझे फ्री प्रोडक्ट्स भेजा है, वो है ये tea tree and neem purifying face wash. It's lovely, formulation is very good and I don't know कितना अच्छा वर्क करेगा, बट एक बार ट्राई करूँगी तो maybe I will be able to tell you the results. Short तो पक्का बना सकती हूँ मैं। <laughs> सो बेसिकली तीन पे एक का ऑफर था, एक फेस वॉश हो गया, एक वो मास्क हो गया, and now I also have this hair mask from Nykaa Natural. It's their onion and fenugreek hair mask. Now this is actually very good for controlling hair fall और बहुत अच्छे से कंसिस्टेंसी अच्छी है, so I really like using this. और ये मेरा खत्म हो गया था पुराना वाला। इसमें ना एक और वेरिएंट आता है which comes in like you know pink packaging, वो है ए सी वाला, वो भी पसंद है, वो भी खत्म हो गया ऑलमोस्ट। बट मैंने सोचा इसके रिजल्ट्स मेरे hair टाइप पे ज़्यादा अच्छे थे, so I bought this like ठीक है। एंड विद that almost डब्बा खत्म है, इसमें जो बिल है उसके पैसे मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ। What's wrong? Anyways guys, so this was it for This Nykaa haul, let me know. कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने अभी भी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं जो मैंने कार्ट में रख रखे हैं, उनको I will soon be ordering. And मेरे केस में क्या होता है, because this my profession, I have to get ready, तो हर दिन जो आप काम करते हो ना उसमें आप कुछ न्यूनेस ढूंढते हो, कुछ आप नया देखते हो। सो makeup इतना खरीदना ऐसे मत समझना कि इतना सारा मेकअप कहाँ करते हो, यूज़ हो जाता है। आप थोड़ा खरीदते हो, थोड़ा तैयार होते हो तो यूज़ हो जाता है ना। सिमिलरली हम बहुत तैयार होते हैं, एवरी डे होते हैं, दिन में कभी कभी चार लुक्स भी करते हैं, तो यूज़ हो जाता है। So just trust the process कि हाँ यूज़ हो जाता है, बचता है तो ऐसा नहीं है, फैमिली में भी और लोग हैं तो हम we keep giving you know. So just don't ऐसा बैश मत करना कमेंट सेक्शन में कि every now and then you have been doing like hauls and इतने सारे कपड़े ये वो ये वो। It is our work, so profession है तो उसकी नीड है तो हम करते हैं, as simple as that. I hope आपको ये वाला nykaa haul काफ़ी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगने वाली चीज़ें तो थी इसमें, अच्छा लगा ही होगा। If not products then me <laughs> what say. जो भी सारे प्रोडक्ट्स मैंने मेंशन किए हैं ना उनकी सभी की डिटेल्स होंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। एंड अभी क्योंकि नवंबर मंथ चल रहा है, ऑलमोस्ट ठंडी स्टार्ट होने वाली है, सो अगर आप भी कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं चेंज इन कॉन्टेंट तो please let me in the comment section below and I will see you guys in my next one. Till then तो ध्यान खुद से प्यार करिए और क्या क्या वीडियोस, नए नए आइडियाज़ आप वीडियोस देखना चाहते हैं, आइडियाज़ देना चाहते हैं, कमेंट्स में सारी लाइक you know भरपाई करिए। और ये भी याद रखिए, I love you all so much. Bye.